नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Land reforms जो हमारे India में हुए थे उस पे यहाँ पे यूपीएससी ने एक प्रश्न पूछा है, उसको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो प्रश्न में सिंपली आपसे पूछ रहा है कि Land reforms का क्या objectives था और उसके क्या उपाय किए गए थे, और साथ ही साथ जो हमारे Land reforms में एक हमारे लैंड सीलिंग की जो पॉलिसी थी वो हमारा इफेक्टिव रिफॉर्म रहा है इकोनॉमिक क्राइटेरिया के बेसिस पे, इसको भी आपको डिस्कस करना है। ठीक है, तो सिंपली यहाँ पे तीन चीज़ पूछ रहा है, मेजर मेनली दो ही चीज़ पूछ रहा है कि Land reforms का क्या objectives था और लैंड सीलिंग जो हमारी पॉलिसी थी वो हमारा इफेक्टिव टूल रहा है इकोनॉमिक क्राइटेरिया के बेसिस पे Land reforms का, इसको आपको डिस्कस करना है। देखो, लैंड रिफॉर्म India में लाना बहुत ही ज़रूरी था क्योंकि India में जो आ, अंग्रेज़ थे, अंग्रेज़ ने यहाँ पे लैंड रेवेन्यू जो सिस्टम थी उसको बहुत बिगाड़ रखा था। ज़मींदारी सिस्टम बहुत ही ज़्यादा प्रचलित थी लार्जर पार्ट ऑफ एरिया में। तो ज़मींदार लोग क्या करते थे, उनका आ, आप बोल सकते हो बहुत ही बड़ा एरिया उनके नाम पे होता था और वो आ, अपने से खेती नहीं करते थे। वो जो छोटे किसान थे उसको आ, खेती करने के लिए रेंट पे देते थे और उसका पूरा जो शोषण होता था यानी कि हाई रेंट वसूल करते थे। आपको खेत दे दिया गया और उससे जो प्रोड्यूस होगा फिफ्टी से सेवेंटी फाइव परसेंट या मनमानी जितना होता था उतना उसका वसूल लेते थे। तो इससे दो बेनिफिट घाटे थे। ठीक है, एक तो एग्रीकल्चर सेक्टर में ग्रोथ नहीं होती थी, जैसे तैसे एग्रीकल्चर होता था क्योंकि उनके पास बड़े एरिया थे ज़मींदार के पास, वो खुद से खेती करते नहीं थे। और दूसरा ये था कि जो हमारा खेत था वो बचे बचे नहीं थे, छोटे किसान यानी को उनके पास खेती करने के लिए अपना खेत नहीं था, तो यहाँ पे भूमिहीन किसान थे। तो इन इस तरह से हमारा सोशल इनजस्टिस था और साथ ही साथ एग्रीकल्चर ग्रोथ भी नहीं हो रहे थे। ठीक है, और rural area में poverty बहुत ज़्यादा थी क्योंकि लोगों के पास ज़मीन ही नहीं थे, जो ज़मीन थी वो ज़मींदारों के पास थी। इन सारी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने Land reforms लाए थे। कब? नाइन्टीज़ फिफ्टीज़ से सेवेंटीज़ के बीच में। इसका मेजर जो ऑब्जेक्टिव था कि हमारी एग्रीकल्चर ग्रोथ को बूस्ट करना, साथ ही साथ रूरल रूरल एरिया में जो poverty थी उसको दूर करना, इसके साथ साथ जो हमारी सोशल इनजस्टिस हुआ था पहले हिस्ट्री में अंग्रेजों के ज़माने में, उस इनजस्टिस को दूर करना, social justice प्रोवाइड करना, ये हमारा मेजर एम था। इसके लिए तीन Land reforms के अंतर्गत तीन हमारे लॉ लाए गए थे। एक्चुअली आप देखोगे तो एग्रीकल्चर जो आ, जो सब्जेक्ट है वो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आती है, स्टेट गवर्नमेंट के अंदर। तो यहाँ पे जो इसको इम्प्लीमेंट करने में अलग अलग ड्यूरेशन लगे और काफ़ी टाइम लग गया, ठीक है। अलग अलग स्टेट अलग अलग वर्जन का जो लैंड रिफॉर्म्स लाए हैं। तो कुल मिलाकर आप देखोगे, समराइज करेंगे तो यहाँ पे तीन हमारे लैंड रिफॉर्म में तीन हमारे लॉ या एक्ट हमारे लाए गए थे। पहला जो एक्ट था ज़मींदारी सिस्टम को एबोलिश करना, ठीक है, ये पहला था। इसमें मिडिल मैन जो थे, ज़मींदार लोग थे, उसकी जो राइट्स थी उसको एबोलिश कर दिया गया था। दूसरा हमारा था tenancy tenancy abolition and regulation act. इसमें क्या था कि यदि आप रेंट पे किसी छोटे किसान को आप देते हो तो उसके भी यहाँ पे फिक्स कर दिया गया था कि आप मान लो थर्टी परसेंट जो प्रोड्यूस होगा उससे ज़्यादा आप चार्ज नहीं कर सकते हो, ठीक है। फिर तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण था यहाँ पे Land Ceiling Act, यानी कि एक लोग के पास मैक्सिमम कितनी ज़्यादा लैंड हो सकती है ये स्टेट गवर्नमेंट तय करती थी। तो अलग अलग स्टेट में अलग अलग यहाँ पे क्राइटेरिया था। तो तीन मेजर यहाँ पे लैंड reforms में तीन मेजर एक्ट लाए गए थे। इन तीनों जो लैंड reforms की objectives आप देखोगे, समराइज करके ऑब्जेक्टिव objectives में हमारा आ, इतने सारे ऑब्जेक्टिव आ जाएंगे। पहला हमारा था कि इंटरमीडिएटरी जो थे, मिडिल मैन थे, बिचौलिया जो थे, उनको यहाँ पे एबोलिश करना था। यानी कि ज़मींदार जो बीच में थे, ज़मींदार अपने से तो खेती करते नहीं थे, ठीक है, वो देते थे अपने खेत को रेंट पे छोटे किसान को। तो यहाँ पे यदि गवर्नमेंट को कोई भी सब्सिडीज देनी हो या गवर्नमेंट को डायरेक्ट फार्मर से कांटेक्ट करना हो तो वो डायरेक्ट नहीं कर सकता था, क्योंकि उनके पास ज़मीन ही नहीं थी। एक्चुअल जो फार्मिंग करते थे उनके पास ज़मीन नहीं थी। तो यहाँ पे जो बीच बीचे बिचले सॉरी बीच वाले जो पर्सन थे, ठीक है, बिचौलिए थे जो ज़मींदार, उनको हटा दिया गया और डायरेक्ट जो फार्मर की जो राइट्स थी वो किसानों को दे दिया गया, ठीक है। तो हमारा पहला हमारा क्या था, जो बिचौलिए थे बीच में जो आ, आ, जो लोग थे, ज़मींदार लोग थे, उनको यहाँ पे हटा दिया गया, ठीक है। तो कल्टीवेटर जो थे वो एक्चुअल गवर्नमेंट के कांटेक्ट में आ गए। ये हमारा पहला ऑब्जेक्टिव था। दूसरा हमारा था रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड। अब देखो गांव में जो सबसे बड़ी जो एसेट होती है वो होती है लैंड। अब गांव के ज़्यादातर जो लैंड था वो किसी पर्टिकुलर एक आदमी के पास होता था, ठीक है, पहले ज़मींदारों के पास। तो बाकी लोग एक तरह से उसके आस, उसके उस पर आश्रित थे कि वो खेत देंगे तो वो अपना जीवन यापन करेंगे, ठीक है। तो वहाँ पे ज़रूरी था कि रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड, जो रिसोर्स एक आदमी पे एक्यूमुलेट था उसको रीडिस्ट्रीब्यूट करना, यानी social justice प्रोवाइड करना, ये हमारा दूसरा एम था। तो बड़े जो लैंड ओनर थे उनके लैंड को मार्जिनल या जो लैंडलेस जो फार्मर्स थे उनको रीडिस्ट्रीब्यूट किया गया, ये हमारी दूसरी ऑब्जेक्टिव थी। तीसरा था टेनेंसी जो रिफॉर्म्स थी, यानी कि यहाँ पर रेंट को फिक्स कर दिया गया। मनमानी ज़मींदार लोग या जो जिसके पास बड़ी ज़मीन है, मनमानी अब रेंट नहीं वसूल सकते हैं।
मैक्सिमम अलग अलग स्टेट में अलग अलग थी, लगभग में थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट जो प्रोड्यूस होता था वो मैक्सिमम था, इससे ज़्यादा आप रेंट नहीं ले सकते हो। ये हमारा टेनेंसी रिफॉर्म था। इसके अलावा जो चकबंदी या कंसोलिडेशन ऑफ लैंड होल्डिंग, मान लो किसी के पास लैंड होल्डिंग छोटे छोटे, मान लो गांव में अलग अलग जगह पर छोटे छोटे लैंड है, उसको कंसोलिडेट भी किया गया, ये भी हमारे लैंड रिफॉर्म में आ गया, ठीक है, चकबंदी। इससे क्या होगा, बड़े बड़े जो छोटे छोटे लैंड थे, छोटे छोटे खेत था, उसको एक जगह करके बड़ा फॉर्म बनाया गया, इसकी वजह से भी हमारी एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी हमारी बढ़ी थी। इसके अलावा ओवरऑल आप देखोगे तो प्रोडक्टिविटी में हमारा इंक्रीज आया था land reforms, यानी कि प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना था, मेजर ऑब्जेक्टिव था लैंड रिफॉर्म लाने का, क्योंकि बड़े जो ज़मींदार थे उनके पास बड़ी ज़्यादा जो ज़मीनें थी वो बहुत ही इफ़िशियंटली यूज नहीं कर पाते थे, ठीक है। यदि किसानों को उसके नाम पे ज़मीन होगा, छोटे ज़मीन होंगे, ठीक है, तो उसको बहुत ही अच्छे से इफिशिएंटली यूज हो पाएगा, जिससे कि प्रोडक्टिविटी हमारी इंक्रीज होगी। ये भी हमारा मेजर ऑब्जेक्टिव था। इसके अलावा अल्टीमेट जो ऑब्जेक्टिव था social justice प्रोवाइड करना। जो अंग्रेजों ज़माने में सोशल इनजस्टिस हुआ था, लोगों के पास ज़मीन नहीं थी, उनके नाम पे नहीं थी, उस जस्टिस जस्टिस को रिस्टोर करना, ये हमारा मेजर ऑब्जेक्टिव था हमारे land reforms का। फिर देखो लैंड जो सीलिंग पॉलिसी थी वो हमारा इफेक्टिव रिफॉर्म्स रहा है इकोनॉमिक क्राइटेरिया के बेसिस पे आप देखें तो। देखो लैंड सीलिंग में एक पर्टिकुलर फिक्स कर दिया गया था कि इससे मान लो इतने एकड़ से ज़्यादा ज़मीन किसी पर्सन के पास नहीं हो सकती। जैसा कि पहले हम लोग डिस्कस किए, अलग अलग स्टेट में अलग अलग लैंड सीलिंग की क्राइटेरिया था, और लैंड सीलिंग की जो क्राइटेरिया था वो भी जो हमारा फर्टाइल लैंड था उसके लिए अलग था, हिल एरिया के लिए अलग था, ठीक है, इनफर्टाइल लैंड है उसके लिए अलग अलग क्राइटेरिया था। यहाँ पे स्पेसिफिक आप नहीं बोल सकते हो कि इतने एकड़ ही फिक्स थी किसी पर्टिकुलर आदमी के लिए। देखो लैंड सीलिंग जो हमारी पॉलिसी आई थी वो इफेक्टिव हमारी रिफॉर्म्स था। क्यों? क्योंकि जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ जो वेल्थ था वो उसको प्रिवेंट करता था, ठीक है, एक ही आदमी के पास बहुत ज़्यादा लैंड नहीं हो सकता, इसको प्रिवेंट करता था। तो ये भी हमारा एक इकोनॉमिक क्राइटेरिया इफेक्टिव था। इसकी वजह से rural एरिया में जो जिसके पास ज़मीन नहीं थी उसको ज़मीन मिला, लैंड सीलिंग लैंड होल्डिंग वाला जो सीलिंग लगाया गया उसके चलते। फिर हमारा प्रोडक्टिविटी और इफिशियंसी में बढ़े, स्मॉल होल्डिंग जो फार्मर्स थे वो अच्छे से अपने लैंड में आ, उसको अच्छे से कल्टीवेट करने लगे, ठीक है, इनपुट्स ज़्यादा दिए, उसकी वजह से हमारी प्रोडक्टिविटी हमारी बढ़ गई। तो ये भी हमारा इकोनॉमिक इफेक्टिव एक क्राइटेरिया था। इसके अलावा मार्जिनल जो फार्मर थे उसको एम्पावर किया गया, उसके पास ज़मीन आई, अपने नाम पे ज़मीन आई तो गवर्नमेंट उसको सब्सिडी भी दे सकती है, या उसको उनको यदि लोन चाहिए तो अपने नाम पे ज़मीन होगी तो बैंक उसको ईजिली लोन भी फाइनेंस करेगी, ठीक है। तो एक तरह से एम्पावरमेंट किया गया मार्जिनल या लैंडलेस जो हमारे फार्मर थे उनको। ये सारी लैंड होल्डिंग की जो सीलिंग आई थी उसके चलते हमारे पॉजिटिव डेवलपमेंट देखने को मिला।
तो समरी में आप बता सकते हो कि land reforms का जो ऑब्जेक्टिव रहा है, मेजर मेजरली आप देखोगे तो agricultural growth को इंक्रीज करना और साथ साथ हमारा rural area में poverty को रिड्यूस करना और social justice को प्रोवाइड करना। और लैंड सीलिंग जो पॉलिसी थी वो हमारे इफेक्टिव हमारा टूल रहा है इकोनॉमिक क्राइटेरिया के बेसिस पे social justice provide करने के लिए। ये रहा दोस्तों आज का वीडियो डिस्कशन। आज हम लोग land reforms के बारे में यहाँ पे डिस्कस किए। तो आज के बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक से। Thank you.